Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Blue Dart Express Limited की ओर से मार्च क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है, क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। साथ में कंपनी की ओर से twenty five rupees पर इक्विटी शेयर का एक डिविडेंड भी रिकमेंड किया गया है, एनुअल जनरल मीटिंग में अप्रूव किया जाएगा। तो हम लोग चलते हैं कंपनी के रिजल्ट्स पर और लेफ्ट साइड में अगर देखा जाए तो कंपनी का जो नंबर्स यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे स्टैंड अलोन रिजल्ट्स है और हम लोग पहले चलेंगे कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स पर। लेफ्ट साइड में जो सो फिनेंशियल रिजल्ट का मतलब कि कंपनी का जो है सो यहाँ पे रिजल्ट है और राइट साइड में जो है बैलेंस शीट है, नंबर लैक्स में है। इनकम की बात करेंगे thirteen hundred thirty three point nine crore का, पिछले क्वार्टर में फोर्टीन हंड्रेड सेवन करोड़ का और मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में ट्वेल्व हंड्रेड ट्वेंटी फाइव करोड़ का इनकम था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस twelve hundred twenty eight point eight crore nine crore का, पिछले क्वार्टर में twelve hundred ninety nine point seven crore का और मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में eleven hundred twenty eight point five crore का एक्सपेंस हुआ था। जबकि एक्सपेंसेस क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तो इंक्रीज है, आ, लेकिन ईयर ऑन ईयर के एक्सपेंसेस में देखा जाए तो इंक्रीज होता हुआ नजर आया है। और क्वार्टर ऑन क्वार्टर में गाइस कंपनी का इनकम में डाउन था, लेकिन एक्सपेंस बहुत ज़्यादा, उसके कारण प्रॉफिट में इंक्रीज किया है, ये डाउन हुआ है, जो कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट है one hundred four point nine crore का, पिछले क्वार्टर में वन हंड्रेड सेवन करोड़ का और मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में नाइन्टी सिक्स पॉइंट सिक्स करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट कंपनी का है इस बार का अगर हम देखेंगे तो कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है गाइस अराउंड 77.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 88.8 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 69.4 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। EPS thirty two point seven eight rupees का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का रिजल्ट अगर देखा जाए तो क्वार्टर एंडेड में इनकम क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, प्रॉफिट में भी डाउन देखने को मिल रही है। फिनेंशियल ईयर एंडेड में अगर देखा जाए तो इनकम है fifty three hundred eighteen point six crore का और ट्वेंटी थ्री में फिफ्टी टू हंड्रेड फोर करोड़ का। इनकम में तो इंक्रीज किया है, लेकिन एक्सपेंसेस कंपनी का हुआ है forty two hundred nine twenty five point forty nine hundred twenty five point nine crore का और ट्वेंटी थ्री में forty six hundred ninety six crore का। एक्सपेंस में भी इंक्रीज करती हुई नजर आ रही है। और अगर हम यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें three hundred ninety two point seven crore का और ट्वेंटी थ्री में फाइव हंड्रेड एट करोड़ का। ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी डाउन देखने को मिला क्योंकि एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा किया गया था। नेट प्रॉफिट 301 करोड़ का और 23 में 370.5 करोड़ का बहुत ज़्यादा फॉल देखने को मिला है। EPS 126.8 रुपीज़ का जो कि 23 से डाउन देखने को मिला है। तो गाइस कंपनी का रिजल्ट अगर देखा जाए तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर के इनकम प्रॉफिट में डाउन है, फाइनेंशियल ईयर की इनकम में तो इंक्रीज है लेकिन प्रॉफिट में डाउन है। और अगर हम स्टैंडअलोन रिजल्ट्स को कवर करें, इनकम है 1341 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 1405.6 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 1230.8 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 1238.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 1300.6 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 1136 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, जबकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर के एक्सपेंस डाउन है, ईयर ऑन ईयर के एक्सपेंस इंक्रीज हुआ है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 102.3 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 105 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 94.4 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है।
क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 76 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 81.5 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 70 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। ईपीएस 32.06 रुपीज़ का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। तो गाइज ओवरऑल रिजल्ट अगर देखा जाए तो एवरेज है, क्योंकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर के इनकम प्रॉफिट दोनों में डाउन है और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का भी कंपनी का प्रॉफिट में डाउन देखने को मिला, इसलिए गाइज कंपनी का रिजल्ट एवरेज पेश किया। अगर हम इसके शेयर की बात करें तो sixty two hundred forty one point one rupees पे आज क्लोज किया है, वन पॉइंट वन परसेंट का फॉल देखने को मिल चुका है। वहीं अगर हम इसके आ, तीन महीने की बात करें गाइस तो कंपनी जो है तीन महीने में टू पॉइंट फोर परसेंट की फॉल हो चुका है, वन मंथ में two point six one percent का फॉल देखने को मिल, ये ग्रोथ देखने को मिल चुका है, प्रॉफिट मिल चुका है। तो गाइस कंपनी उतना कोई खास मूवमेंट देखने को नहीं मिला है। अगर आप इसमें Investment करना चाहते हैं गाइस, फ्रेश एंट्री लेना चाहते हैं, थोड़ा सा वेट कीजिए, क्योंकि कंपनी का प्राइस ऑलरेडी बहुत ज़्यादा है, तो यहाँ से थोड़ा सपोर्ट लेने दीजिए, उसके बाद आप इसमें एंट्री कर सकते हैं। अगर इसके शेयर आप ऑलरेडी ले रखे हैं तब इसको होल्ड कर सकते हैं। तो हम लोग जो है वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।